Hello everybody, कैसे हैं आप सब मैं प्रवीन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पे तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Swag Buck के बार में जैसा कि आप देख सकते हैं इस website को ये website claim करती है कि यहाँ पे आपको surveys वगरा मिल जाते हैं इसके लावा आप आपको कुछ काम होते हैं जो करने पड़ते हैं अगर आप उन सारे कामों को पूरा करते हैं तो ये website आपको पैसे दे देती है तो आज मैं आपको complete इस website पे लेके जाऊंगा किस तरीके से काम होता है वो बताऊंगा क्या सच में आप ऐसे earn कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं या कर सकते हैं तो कितने कर सकते हैं ऐसी complete information मैं आप लोगों को देने वाला हूँ साथ ही साथ मैं आपको अपनी earning भी दिखाऊंगा क्योंकि 3-4 दिन मैंने इस website पे काम किया है और मुझे क्या result आया है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो शुरू से लेके last तक इस वीडियो को देखते रहे हैं बट उससे पहले दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पे आयो हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन को प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो ताकि ऐसे ही वीडियो इस फीचर में जब भी लेके आएं आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए तो बात कर रहे हैं दोस्तों swagbuck के बार में बहुत पुरानी website है बहुत सारे पैसे ये दे चुकी है लोगों को तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को अपनी अर्डिंग जो है रिवील करना चाहता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों मैं order status पे जाता हूँ order status पे जाके आप देखेंगे कि 50-50 dollars के 2 जो मैंने पैसे हैं वो अपने bank में ले लिए है यानि कि करीबन 100 dollars मैंने इस website से earn किये हैं वो भी करीबन 3-4 दिनों के अंदर 100 dollars का मतलब हो गया आपका करीबन 7,000 रुपे यह आप देख सकते है PayPal में 50 dollars जो है मेरे account में पहुँच चुका है और another 50 dollars जो है यह account में आने वाला है अब यहाँ पे दोस्तों किस तरीके से पैसे आपकी account में पहुँचते हैं redeem का procedure क्या होता है PayPal पे account बनाना पड़ेगा नहीं पड़ेगा वो सारी चीजे में बताऊंगा don't worry तो सबसे पहले तो दोस्तों हम swag bug की main website पे चलते हैं और मैं आपको बताता दो हूँ यहाँ पे आप क्या क्या कर सकते हैं देखे यहाँ पे आपको बहुत सारे surveys मिलते रहते हैं यह देखे जैसे यहाँ पे इस survey दिखा रहा है यहाँ पे अगर आप इस survey को पूरा करेंगे तो आपको 60 swag bug point मिलेंगे जितने ज़्यादा swag bug point होंगे उसको आप redeem कर सकते हैं पैसो में इसके लावा और भी बहुत सारे options होते हैं जहाँ पे आप इन points को use कर सकते हैं तो वो मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊँगा बट यहाँ पे मैं आपको बात आता हूँ जैसे देखिए आप यहाँ पे देखिए एक minute का यह जो survey है इसको पूरा करें और आपको 4 swag bug point मिल जाएंगे इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको daily polls मिलते हैं side में daily poll का option था अगर आप इस daily poll को पूरा करेंगे तो आपको यहाँ पे 1 swag bug point मिल जाएगा इसके अलावा भी और भी बहुत सारे task वगरा होते हैं जैसे मैंने task पे click किया तो यहाँ पे एक answer का task है देख सकते हैं दोस्तों task आ चुका है यहाँ पे next करता हूँ यहाँ पे जितने भी task होते हैं अगर मैं वो पूरा करता हूँ देख लीज़े मैं आप लोगे सामने कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए इसमें 1 swag bug point मिलेगा अगर मैं इस task को पूरा कर लेता हूँ इसके लावा दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आप लोगों को यहाँ पे task दिये जाते हैं surveys दिये जाते हैं कुछ ऐसे बड़े survey भी होते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा points मिल जाते हैं जासे कि आप देख सकते हैं 60 swag buck point मिल जाता है तो basically आपको यहाँ पे इस website पे आके इन सारे कामों को करना है और आप यहाँ पे points कमा सकते हैं उसके बाद आप उन points को जो है आप अपने account में transfer कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों एक और चीज में आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को जो भी survey मिलेंगे वो बहुत छोटे नहीं होंगे करीबन एक survey complete करने में आपको 5 से 10-15 मिनिट का वक्त लग सकता है क्योंकि बहुत सारे लोगों की यह complaint रहती है कि survey पूरा करने पे पैसे नहीं मिलते है ऐसा नहीं है पैसे मिलेंगे अगर आप काम करेंगे और यहाँ पे आपको ज़्यादता surveys मिल जाते हैं ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे survey नहीं मिलेंगे अब मैं आपको लेके चलता हूँ दोस्तों redeem में कि किस तरीके से आप जो swag points कमाएंगे उसको आप कैसे redeem कर सकते हैं और कैसे उसको पैसो में convert करके अपने bank account में transfer कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पे side में दोस्तों यहाँ पे redeem your sb याणि कि redeem your swag points, swag bug points जो है अगर आपके पास यहाँ हजार swag points है तो यहाँ पे 10 dollar ले सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपको अपने पैसे PayPal में transfer करने हैं cash के तौर पे तो यहाँ पे आपके पास 700 swag points होने चाहिए आपको 5 dollar मिल जाएंगे अगर मैं चाहूँ तो अपने यह 1500 जो भी swag points है इसको मैं transfer कर सकता हूँ 5 dollar के उसमें PayPal के account पे यहाँ पे आप लोगों को अपना PayPal का account बनाना पड़ेगा PayPal का account बनाना बहुत simple है but make sure जिस भी email id से आप यहाँ पे swag bug पे register करते हैं उसी email id पे same name पे आपका PayPal का account होना चाहिए PayPal का account बनाना बहुत simple है जाके सिर्फ आप आपको register करें register करने के बाद वहाँ पे approval में 4-5 दिन का समय लग सकता है तो उतना आपको PayPal पे अपना complete account बनने के लिए wait करना पड़ सकता है इसके लावा हम देख सकते हैं आपके बाद 950 swag points है तो आप यहाँ पे flip card का 500 रुपे का voucher ले सकते हैं इसके लावा आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे आपको gifts card मिल जाते हैं इसके लावा दोस्तों अगर आप यहाँ पे view all पे करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे gift voucher मिल जाते हैं पेपल के भी मिल जाएंगे flip card के मिल जाएंगे steam digital के मिल जाएंगे तो आप अपने points के हिसाब से उनको redeem कर सकते हैं मैं आप लोगों को यही suggest करूँगा कि आप PayPal के through redeem करे ताकि आपका जो पैसा है directly आपके account में पहुँच जाए PayPal पे आप जब भी अपना account बनाएंगे तो account जब आपका approve हो जाएगा उसके बाद उसको आपको अपने account से link करना पड़ेगा तो इससे क्या होगा कि जब भी आपके PayPal account में कोई भी पैसा आएगा कोई भी amount आएगा जो कि डॉलर की रूप में होगा उसको जो है PayPal डिरेक्ली आपके bank account में transfer कर देगी तो आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे vouchers मिल सकते हैं तो आप अपने accordingly आपकी जितने भी points होते हैं उसके accordingly जो है आप उन points को use कर सकते हैं तो यहाँ पे आप मैं आजाता हूँ Swagback की main website पे अब जो main question उठता है वो यह है कि इस website पे काम करके कितने पैसे earn के जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको कोई investment करने की जुरत नहीं है सब कुछ without investment है सिर्फ आपके पास आपका इस website पे account बना होना चाहिए और आप काम करना शुरू कर सकते हैं zero investment वाली मैं आपको यहाँ पे बात बता रहा हूँ तो यहाँ पे मैं अगर एक average लेता हूँ कि आप अकेले काम करने वाले हैं और आप जो है यूनो 4 से 5 सर्वे पूरा कर लेते हैं तो on and average आप यहाँ पे 30 points के इसाब से भी मैं बता हूँ तो आप यहाँ पे 1.500 से 200 points कमा सकते हैं रोज एक घंटा काम करने के लिए मैं आपको कह रहा हूँ जादा नहीं कह रहा हूँ अगर आप एक घंटा काम करते हैं 5 सर्वे पूरा कर लेते हैं करीबन 200 swag points आप दिन में कमा लेंगे और 200 इंटू 10 करू तो 2000 आप swag points कमा सकते हैं 10 दिन में अब यहाँ पे अगर आप रीडीम पे जाएंगे तो आप यह देखेंगे कि 2000 swag points से आप जो है 15 dollar पेपल पे ट्रांसफर कर सकते हैं आपके पास करीबन 2000 dollar होते हैं क्योंकि 700 swag points का 5 dollar आपको मिल जाता है तो उसे साब से करीबन 200 points का जो होगा आपको 15 dollar मिल जाएगा 15 dollar का मतलब होगे आप यहाँ पे 1000 रुपे या उससे थोड़ा कुछ ज्यादा amount जो है अपने account में transfer कर सकते हैं 10 दिनों के अंदर अगर आप लोग महीना पर काम करते हैं रोज एक गंटा में आपके काम करने की बात कर रहा हूँ तो करीबन आप 4-5 जजार रुपे पराम से अंड कर सकते हैं without investment तो यह मैं दोस्तों उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो सरिफ रोज एक गंटा ही देते हैं अगर आप दो गंटा देते हैं तो हो सकता है आप ज़्यादा कमा सकें और अगर आपके घर में 3-4 जने हैं जो जिनको internet चलाना आता है जो सर्वेज फिल कर सकते हैं तो आप उनको भी काम बता कर अगर आप लोग टीम वर्क के साथ काम करें दो जने मिल के काम करें तो यहाँपे आप महीने के 10,000-15,000 रुपे भी अंड कर सकते हैं और अगर आप 4 जने भी घर में हो और आप ये काम करते हो तो महीने के 20-25 जा रुपय आप अकाउंट में अपने हर महीने ले सकते हैं without investment ऐसा नहीं कहा रहा कि ये मैं fraud बात बता रहा हूँ ये सारी चीजे possible है बट काम करना पड़ेगा जैसा कि मैंने बताया कि याप आपको survey जो है करीबन एक survey फिल करने में 10-15 मिंट का वक्त लग जाएगा बहुत लोग क्या होते हैं वो survey फिल नहीं करते हैं वो बीच में कुट कर जाते हैं वो सोचते हैं पैसे आएंगे नहीं आएंगे बट ऐसा नहीं है पैसे आते हैं इसलिए मैं आपको यह बात बता रहा हूँ तो जो लोग without investment की चीजे खोज रहे हैं जिनको कोई particular skills नहीं आती तो उनके लिए ये एक बहुत अच्छा option रह सकता है इसके लगा दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर आएंगे तो आप यह पाएंगे कि हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं online earning से related बहुत सारे tutorials बनाए हैं जहां पर मैंने आपको complete information दी है ब्लॉक कैसे बनाना है अपनी website कैसे बनानी है अपनी app कैसे बनानी है तो अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते है तो आप अमारे चैनल के playlist section पर आए playlist section पर आने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर मैंने free android app बनाना आपको बताया है ब्लॉक कैसे बना सकते हैं उससे कैसे पैसे अंड कर सकते हैं वो बताया है drop shipping क्या होती है वो कैसे करना होता है वो चीज़ बताई है इसके अलबा बहुत सारे ऐसे videos आपको मिल जाएंगे जो आपके लिए helpful हो सकते हैं अगर आप पैसे अंड करना चाहते हैं online बहुत सारे tutorials आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे तो आप लोगों ने जाना है देखना है कुछ videos के link आपको इस video के description box में मिल जाएंगे बाकी आप हमारा channel जरूर चेक करें complete बहुत सारे information, education, opinion, interesting fact, technology से related आपको हमारे चैनल पर मिलेगी तो आप उन videos को जाके देखे ताकि आप सीख सके क्योंकि बिना सीखे अगर आप इस field में आते हैं तो आप एक पैसा नहीं कमाएंगे इसकी guarantee में लेता हूँ और अगर आप सीख के चीजों को करना start करते तो आपको पता होगा कि कहां पे कहां गलती हो रही है क्या चीज आपको सही करनी है और कैसे आपको काम कर करते हैं 90% से जादा हार मान जाते हैं अपने 5-6 महिनों में अगर आप consistent रहेंगे काम करते रहेंगे तो पैसा आपके पास जरूर आने वाला है तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को यह कतम करेंगे उमीद करता हूँ जो हमारी कोशिश रहती है आप लोगों तक कुछ नया पहुचाने की कुछ नया बताने की वो पूरी हुई होगी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें वीडियो को शेर करें तो दोस्तों जल्द ही अगले वीडियो में मुलाकात होती है तब तक के लिए जय हिंद जय भारत